दोस्तों, क्या मोदी जी ने भारत को चाइना के सामने गिरवी रखने का विचार बना लिया है? क्या भारत चाइना के सामने जल्द घुटने टेकने वाला है? क्या मोदी जी भारत को पिछले सत्तर सालों के मुकाबले चाइना के सामने और कमजोर कर चुके हैं? क्या लगता है आपको दोस्तों, चाइना की इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि उसने अरुणाचल प्रदेश की तीस जगहों का नाम बदल लिया? क्या लगता है आपको कि पिछले कई दिनों से sonamwangchuk जो भारत में चाइना की जमीन हड़पने की बात बोल रहे हैं, वो क्या हवा में बोल रहे हैं? नहीं दोस्तों, इन सभी सवालों के जवाब मैं आपको इसी वीडियो में दूंगी। मामला बहुत गंभीर है तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
चाइना अरुणाचल प्रदेश के तीस जगहों का नाम बदल देता है और हमारे विदेश मंत्री बोलते हैं हम उन्हें कुछ बोल थोड़ी सकते हैं, उन्होंने बदला तो बदला। हमारा ऑक्यूपाइड जमीन चाइना अपने मैप में, ऑफिशियल मैप में दिखाता है, लेकिन हमारे विदेश मंत्री बोलते हैं चाइना हमारे लेवल से काफी आगे है, हम उसके मुकाबले कहीं खड़े नहीं होते। चाइना हमारे भारत के हथियाए हुए जमीन पे रोड बनाता है और मोदी जी बोलते हैं हमें चाइना से संबंध ठीक करने चाहिए। इतना सब होते रहता है और भारत चुपचाप देखता है। पता है क्यों? क्योंकि हम चाइना पे और निर्भर होते जा रहे हैं। जी दोस्तों, और जब सोशल मीडिया पे बीजेपी का आईडी खोलो या फिर उनके किसी भी सपोर्टर का आईडी खोलो तो दिखता है मोदी जी ने भारत को सशक्त कर दिया। मोदी जी विदेश की रणनीति से नहीं अपनी रणनीति से चलते हैं। लेकिन फिर एक खबर आती है और मोदी जी का सारा झूठ चाइना बॉर्डर पे ध्वस्त हो जाता है। ये खबर पढ़िए, अंग्रेजी में लिखा है, मतलब है पंद्रह वर्षों में दो दशमलव तीन गुना वृद्धि, भारत में चाइना आयात बिल और बढ़ेगा। दोस्तों, हम दिन ब दिन चाइना के कर्जदार बनते जा रहे हैं। जहां दो हज़ार अठारह उन्नीस में भारत चाइना से सात हजार करोड़ का आयात करती थी, वहीं अब दो हज़ार तेईस चौबीस की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक भारत चाइना से दस हजार एक सौ करोड़ का आयात करने लगा है। और ये कोई हवा हवाई बात नहीं है दोस्तों, ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशिएटिव यानी जी टी आर आई के सर्वे से ये पता चला है। दोस्तों, देश में नौकरी नहीं है, मोदी जी ने समझाया, क्योंकि देश को आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है। मेक इन इंडिया स्कीम लाया गया है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना बनाया गया है कि देश आत्मनिर्भर बनेगा, लेकिन सब फेल। मोदी जी जब सत्ता में उन्होंने आश्वस्त करवाया कि अब हम किसी पे निर्भर नहीं होंगे, हम अपना धंधा खुद करेंगे, लेकिन अब धंधा कर रहे हैं दोस्तों, और कितना करवा के ले रहे हैं इस रिपोर्ट में आपको आगे पता चलेगा। और शायद इसीलिए हो सकता है कि मोदी जी ने कुछ ही दिनों पहले जो बयान दिया था कि भारत और चाइना के संबंध ठीक होना ना सिर्फ भारत और चाइना के लिए जरूरी है बल्कि पूरे विश्व के लिए जरूरी है। हो सकता है चाइना के सामने हमारे बढ़ते कर्ज के लिए दिया हो। नहीं तो बताइए दोस्तों, एक पूरा देश हमारे देश पे हावी हो रहा है, सामानों पे, चीजों पे, जमीन हड़पने में, हमारे देश के राज्यों का नाम बदलने तक की ताकत रख रहा है, ऐसे ही हवा में।
बात करूं अगर इस रिपोर्ट की दोस्तों, तो सबसे पहली बात, इस रिपोर्ट को देख के पता चलता है कि हम चाइना से कपड़े, मोबाइल फोन्स, इलेक्ट्रॉनिक चीजें, मशीनरी, केमिकल्स, यहाँ तक कि फार्मेसी के भी सामान लगभग सभी कुछ चाइना से ले रहे हैं, वो भी काफी बड़े मात्रा में। आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक, टेलीकॉम, इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स 43.9% तक आयात होता है, वहीं मशीनरी 39.7% और टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग 38.2%, केमिकल और फार्मेसी जो है 26.8% और 26% जो है ऑटोमोबाइल्स का आयात तो हम बस चाइना से ही कर रहे हैं। और कॉमर्स मिनिस्ट्री से पता चलता है कि हम चाइना से लगभग 200 चीजों का आयात करते हैं और इन 200 चीजों में भारत का 90 वस्तुओं में आयात और ज्यादा बढ़ गया है और यही 90 वस्तुओं का चाइना को भारत के निर्यात बास्केट में 67% हिस्सा है दोस्तों। साथ ही इस रिपोर्ट के निदेशक ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशिएटिव ने बोला है या कहूं चेताया है कि भारत पर ऐसा बढ़ता चाइना का प्रभाव ना सिर्फ हमारी अर्थव्यवस्था पर आ, सवाल खड़े करेगा बल्कि साथ में हमारी सुरक्षा पर भी काफी हानिकारक साबित हो सकता है। साथ में जिस मनमोहन सिंह की सरकार को मोदी सरकार दिन रात कोसते रहती है ना दोस्तों, वही मनमोहन राज में यानी 2005 में ये चाइना से निर्यात का मामला महज हजार करोड़ तक ही सीमित था, जो कि अब बढ़कर 10,100 करोड़ हो गया है। और मोदी सरकार में विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर जवाहरलाल नेहरू को कोस रहे हैं, उन पे सवाल खड़े कर रहे हैं कि उन्होंने चाइना आदर्शवाद से निपटाया और अब मोदी जी की सरकार कम्युनिस्ट देश से रियलिज्म से निपट रही है। तो क्या दोस्तों यही है रियलिज्म? देश का एक हिस्सा जा रहा है लेकिन हम बिजनेस कर रहे हैं। कुछ साल पहले आपको याद हो दोस्तों कि मोदी जी ने चाइना से सभी सामान बैन करने की बात कही थी। सभी देशवासियों ने बढ़ चढ़कर मोदी जी का साथ दिया था, लेकिन मोदी जी ने ही अब देशवासियों का साथ छोड़ दिया है, तो हम क्या करें? अब सोनम वांगचुक चिल्ला चिल्ला कर मोदी जी से चाइना की हड़पी जमीन के बारे में पूछ रहे हैं या कहें कि उनको बता रहे हैं, हो सकता है कि उनको नहीं सुनाई दे रहा हो, लेकिन मोदी जी चाइना और भारत के संबंध को ठीक करने की बात कर रहे हैं। खैर ये भी ठीक है कि ऐसे नहीं तो वैसे सही, लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि संबंध ठीक होने से चाइना हमारा जमीन छोड़ देगा? बहरहाल अब क्या मोदी जी अपने हीरो द प्रोटेक्टर का रूप छोड़कर बातचीत करेंगे, और करेंगे तो क्या वो चाइना पर भारत को और निर्भर बनाएंगे? क्या लगता है आपको दोस्तों? क्या कहना चाहेंगे आप मोदी जी की इन अजूबे रणनीति के बारे में, जो विदेशों से तो अलग है लेकिन भारत के लिए भी कोई तीर नहीं है? बाकी अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों, और रिपोर्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें ताकि हम आप तक ऐसी और खबरें पहुंचा सकें। बाकी देशनीति को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें। देखते रहें सच्ची और बेबाक पत्रकारिता, देखते रहें देशनीति। धन्यवाद।